आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों मैं शिवम अपने YouTube channel technical Shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस video ke andar मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप भी MI mobile phone use करते हैं तो अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर mi account बना के रखे हैं तो यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जब आप mi account open करते हैं account security setting देखने को मिल जाता है। तो इस सेटिंग से आपके mi account के अंदर क्या-क्या परिवर्तन पड़ता है, इसे कैसे यूज किया जाता है, वही मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूं। और इसके अंदर यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, ये कैसे आप यूज कर सकते हैं अपने mi account के अंदर, तो वही मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो वीडियो थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा तभी आपको पता चलेगा। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आपको यहाँ पे सेटिंग ओपन कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे सेटिंग ओपन कर लेते हैं उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पे देखने को मिल जाता है आपको mi account, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर लेते हैं तो यहाँ पे देखने को मिल जाता है आपको account security setting, आपको इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहला आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है आपको रिकवरी फोन, यहाँ पे देखने को मिल जाता है एक सेटिंग। तो इस सेटिंग से ये होता है कि अपने mi account के लिए अपना यहाँ पे अपना फोन नंबर रिकवर के लिए आप सेट करके रख सकते हैं। जैसे अपने मोबाइल फ़ोन को आप कहीं पर भी यानी कि रख देते हैं या आपका मोबाइल फ़ोन खो जाता है तो अपने मोबाइल फ़ोन का जो mi account का पासवर्ड है उसे चेंज करने के लिए यहाँ पे अपना यानी कि रिकवरी मोबाइल नंबर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे रिकवरी ईमेल आईडी ऐड कर सकते हैं, यानी कि अपने ईमेल आईडी से भी अपना यहाँ पे mi account यहाँ पे रिकवर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखने को मिल जाता है चेंज पासवर्ड सेटिंग, यानी कि अपने मोबाइल फ़ोन से mi account का पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो आप यहीं से चेंज कर सकते हैं, जैसा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। तो ऐसे अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आप यहाँ से अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आप इस तरह से अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर mi account की सेटिंग यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे देखने को मिल जाता है टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन सेटिंग, तो इस सेटिंग से अपने mi account को और भी ज्यादा आप यहाँ पे सिक्योर करके रख सकते हो, जैसा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। तो अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। और हाँ, मैं यहाँ पे ये भी बता देता हूँ कि इन सारे के सारे ऑप्शन पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, जैसे रिकवरी मोबाइल नंबर ऐड कैसे करते हैं, यहाँ पे रिकवरी ईमेल आईडी कैसे ऐड कर सकते हैं या चेंज कैसे करते हैं, टू यानी कि चेंज यानी कि चेंज पासवर्ड सेटिंग कैसे यूज करते हैं, mi account का पासवर्ड चेंज कैसे करते हैं या टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन यहां से ऑन कैसे करते हैं। इस video ke andar मैंने आपको सिर्फ बताया है कि इन ऑप्शनों से क्या होता है। अगर इन ऑप्शन को यूज करना चाहते हो तो इनकी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है। तो आपको करना क्या है, यूट्यूब पर आपको सिर्फ यहाँ पे आपको सेटिंग का नाम डालना है और हमारे चैनल का नाम डाल देना है, आपके सामने हमारा वीडियो आ जाएगा और बड़ी ही आसानी से आप देख के और उस सेटिंग को अपने मोबाइल फोन के अंदर यूज कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।